नमस्कार मित्रों, जय माता दी। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, हम बात करेंगे मिथुन राशि वाले जातकों के लिए 19 जून शुक्रवार का दिन कैसा रहेगा, व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ और आपके स्वास्थ्य के बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ ही बरती जाने वाली महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में और किए जाने वाले उन महत्वपूर्ण कार्यों के बारे में तथा किस प्रकार के कार्यों को करना आपके लिए शुभ साबित होगा, आप किस प्रकार से समाज में अपने एक अलग छवि, अलग पहचान बना सकते हैं तथा किस प्रकार से आप अपने समाज को अपने कार्यों की बदौलत प्रशंसा के पात्र बन सकते हैं, समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले किस प्रकार से आपकी इज्जत कर सकते हैं, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। आपका व्यापार मानधन कैसा रहेगा, माता रानी की कृपा से आपके घर में धन दौलत की वर्षा होंगी, माता रानी आप पर प्रसन्न रहेंगे और किस प्रकार से आपको अपने कार्यों के अनुरूप धन दौलत की प्राप्ति होंगी, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। माता रानी के जो सच्चे भक्त हैं वे वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें और वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें ताकि माता लक्ष्मी, माता रानी आपको जो भी शुभ संकेत दे रही हैं उसके बारे में आपको पता हो सके तथा माता रानी के कर्मों के अनुसार माता रानी के द्वारा बताए गए राह पर आप चल सको और अपने जीवन को सुखी समृद्ध भी बना सको। ओम द्राम द्रीम द्रोम स शुक्राय नमः। इस मंत्र का आप जरूर जाप करें, उनसे आपको जरूर लाभ की प्राप्ति होंगे। तो मित्रों चलिए शुरू करते हैं। तो मिथुन राशि वाले जातकों को आज के दिन कई प्रकार के मानसिक चिंताएं, मानसिक तनाव के कारण आपके स्वास्थ्य में गिरावट हो सकती हैं। आप थोड़े से परेशान हो सकते हैं। आपका स्वास्थ्य थोड़ा सा आपको ग्रसित कर सकता है। आप अपने स्वास्थ्य के, खान पान के और विशेष रूप से आपको प्रोटीन युक्त भोजन लेने की ज़रूरत रहेंगे, अन्यथा आपको पेट के रोगों से खर्चा उठाना पड़ सकता है, आपके पेट के रोग हो सकते हैं। ऐसे में मिथुन राशि वाले जातकों को थोड़ा सा धैर्य रखने होंगे, आपको अपने खर्चों पर लगाम लगाने होंगे, अन्यथा आर्थिक समस्याओं में भी विभिन्न रूप से बाधा बन सकती हैं। आप थोड़े से परेशान हो सकते हैं, परंतु व्यापार में आपको लाभ की प्राप्ति होंगे। आप जिस क्षेत्र से जुड़े हैं उस क्षेत्र में आपको लाभकारी योजनाओं को बनाने के मौके मिलेंगे और आप अनेक प्रकार के ऐसे लाभों को प्राप्त कर सकते हैं जो कि आपके आर्थिक स्थितियों को सुधारने में आपके सहायता कर सके। मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों को व्यवसाय व्यापार में काफी बड़ी संभावनाएं हैं कि वे लाभ ही कमा सकते हैं और आप नए निवेश की ओर अग्रसर हो सकते हैं।
आपके व्यापार के विस्तार जो सोच रहे हैं, आप अपने व्यापार को विस्तार करने की आपकी सोच भी सक्षम रहेंगे और आपको लाभ की अवश्य होंगे। मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि जो लोग रिलेशनशिप में हैं, अपने रिलेशनशिप में नोकझोंक से आपको दूर रहने के विशेष जरूरत रहेंगे। आप नोकझोंक न करें, अपने रिश्तेदारों से अपने रिश्तों को बेहतर बनाने का विशेष प्रयास करें तथा इसी वजह से मान सम्मान के रिश्ते में भी मजबूती बनी रहेंगे तथा माता रानी की कृपा से आपके पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होंगी। आपके जीवन में पैसों से जुड़ी आर्थिक तंगियों से आपको छुटकारा अवश्य प्राप्त होगा। आपको स्त्री यानी जीवन साथी से आपको सुख की प्राप्ति होंगे और वाहन चलाते आदि समय आपको सावधानी रखनी आवश्यक होंगे, अन्यथा दुर्घटना आदि होने की संभावना बन रही है। मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप अपने जीवन साथी के साथ अपने बेहतर संबंधों को बना सकते हैं। आपके बीच जो मनमुटाव चल रहे हैं वे दूर होंगे तथा आपके घर परिवार में जो भी पारिवारिक क्लेश चल रहे हैं उनसे भी आपको काफ़ी हद तक राहत मिल सकती है। आप अपने आप को सुनिश्चित महसूस करके अपने बढ़ते हुए खर्चों पर भी कंट्रोल कर सकते हैं। और आपको बताना चाहेंगे कि आपको यह समय, यह वर्ष और यह दिन आपके व्यवसायिक रूप से काफ़ी अच्छा रहेगा। आप जिस क्षेत्र से जुड़े हैं कार्य क्षेत्र में उन्नति होंगे। अचानक से आर्थिक लाभ हो सकता है और आर्थिक लाभ होने की वजह से आपके कुटुंबों के बीच आपके चल रहे वाद विवाद दूर होंगे। आप जिस मौके की तलाश में थे, जिस मौके को आप प्राप्त करना चाहते थे, वो भी आपको प्राप्त होने वाला है तथा आप अपने दुखों को दूर कर सकते हैं। मित्रों, अगर आप अपने दुखों को दूर करना चाहते हैं तो आपको बताना चाहेंगे कि आप अपने जीवन में जिस प्रकार की समस्याओं से जूझ रहे हैं उनसे आपको छुटकारा अवश्य प्राप्त होंगे। श्री रामचरितमानस के सुंदरकांड में भक्ति पर तुलसीदास जी ने एक बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। भक्ति भी एक युक्ति है, युक्ति यानी एक उपाय, परमात्मा को पाने का सही तरीका, सही ढंग और सही रीति भगवान विशेष प्रयास से मिलते हैं। सुंदरकांड में युक्ति का एक प्रसंग है। प्रसंग में विभीषण और हनुमान जी चर्चा हो रही है। हनुमान जी ने विभीषण से सीता जी का पता पूछा तो तुलसीदास जी ने लिखा है, जुगुति विभीषण सकल सुनाई, चेलऊ पवन सुत विदा कराई। इसका तात्पर्य है कि विभीषण ने माता सीता के दर्शन में जब युक्तियां कह सुनाई तो विभीषण को हनुमान जी समझा चुके हैं कि राम नाम लेते रहें परंतु राम नाम राम काम नहीं करता। इसका आप अपने जीवन में सारांश अवश्य करें। आप अपने कार्यों के प्रति लगनशील रहने का प्रयास करें। आपका दुख, आपका जो भी कठिनाइयां हैं, जो आपकी जो भी समस्याएं हैं, वे स्वतः ही दूर होने वाली हैं। आप अपने कुटुंबों के साथ वाद विवाद न करें, सबको सम्मान की नज़रों से देखने का प्रयास आप आप अवश्य करें। मित्रों, आपके मार्ग में अनेक बाधाएं आएंगी, अनेक प्रकार की कठिनाइयों का सामना भी आप कर चुके होंगे और आगे भी आप करने वाले हैं, परंतु माता रानी की कृपा से आपके शत्रु पक्ष निष्फल होंगे। आपके शत्रु पक्ष आपको हर एक क्षेत्र से परेशान करने की कोशिश कर सकते हैं, परंतु माता रानी का साथ आपके साथ हमेशा रहेगा। ऐसे में बेवजह की व्यर्थ की चिंताओं को छोड़कर आप अपने कार्य पर विशेष ध्यान रखने की कोशिश करें। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आपके स्थान परिवर्तन का योग बना हुआ है। आप स्थान परिवर्तन कर सकते हैं, कहीं दूर दराज की यात्रा पर जा सकते हैं या फिर आप नौकरी में ट्रांसफर हो सकते हैं, आप कहीं दूसरी जगह घर खरीद सकते हैं। आपको इस वर्ष या इस दिन थोड़ा सा संभल कर रहने होंगे। आप अपने, अगर आप नौकरी पेशा वाले हैं तो आपको अपने जीवन साथी के साथ, अपने अधिकारियों के साथ अपने संबंधों को अच्छे से बनाकर चलने की जरूरत रहेंगे, ताकि उनके सहयोग से आप कार्य क्षेत्र में तरक्की कर सकें, नौकरी में प्रमोशन पा सकें और आपकी जो भी आर्थिक स्थितियां हैं उनको आप सुधार करके अपने समस्त समस्याओं से छुटकारा भी प्राप्त कर सकें। मित्रों, आप अपनी योजनाओं को किसी के साथ भी साझा ना करें। आपकी जो भी योजनाएं हैं, आपने जो भी सोचे हुए हैं, जो भी भविष्य में अपने जीवन में लागू करने वाले हैं, उनको आप दूसरों के साथ शेयर ना करें। आज का यह दिन आपको आपके कार्यक्षेत्र में मान सम्मान के साथ साथ आपके धन दौलत में भी बढ़ोतरी अवश्य करवाएगा। जीवन साथी और संतानों के सहयोग से आपको सफलता अवश्य ही प्राप्त होने वाली है तथा रोजी रोजगार व्यवसाय में नाना प्रकार की मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है, परंतु इन सभी मुसीबतों से आप छुटकारा पाकर माता रानी की कृपा से आप अपने जीवन में काफी ज्यादा सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। इसके साथ ही जो लोग विद्यार्थी हैं, विद्यार्थियों को अपने परिश्रम का परिणाम अवश्य प्राप्त होगा। आपको परिश्रम के उपयुक्त और अनुपयुक्त दोनों तरीके से अपने जीवन में लाभ की प्राप्ति होंगे। आप जिस प्रकार से कर्म करते हैं आपको उसी प्रकार से जरूर निश्चित तौर पर लाभकारी योजनाओं को बनाने के बेहतरीन मौके भी प्राप्त होंगे। कार्य संबंधी यात्राएं हो सकती हैं और आप आत्मविश्वास के मजबूती के कारण हर जगह सफल रहेंगे। शादीशुदा लोगों की जिंदगी में भी काफी अच्छी खासी खुशियां बनी रहेंगी। जीवन साथी से आपका प्रेम बढ़ेगा। वहीं दूसरी तरफ पारिवारिक मतभेद में थोड़ी सी बढ़ोतरी भी हो सकती है। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता हासिल होंगे। आप शिक्षा में काफी बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले सकते हैं। आपके अगर ऑफिस में या फिर अगर आप विद्यार्थी हैं तो आपको समाज के लोग या आपके कॉलेज, स्कूल, इंस्टीट्यूट या ट्यूशन के लोग आपका सम्मान कर सकते हैं। आपको एक अलग नजरिए से आपके देखे जा सकते हैं। तो मित्रों, आपके भाग्य में वृद्धि होंगे। आप पुत्र आप।
पुत्र रत्न की प्राप्ति कर सकते हैं। मान सम्मान यश की वृद्धि होंगे तथा रोग शोक तथा व्यर्थ की धन खर्ची में भी आपको छुटकारा प्राप्त हो सकता है। विवाहित जातकों के लिए यह समय सुखद रहेगा। मकान के पुनः निर्माण के लिए अच्छे विचार भी आपको मिल सकते हैं। आप अपने घर बनाने के लिए योजना बना सकते हैं और अपने घर की मरम्मत के लिए भी प्रयास कर सकते हैं। आपको अपने मित्रों के साथ आपके जुड़ने के मौके मिलेंगे, परंतु पारिवारिक जीवन साथी में थोड़ी सी तनाव रह सकती हैं। आपको थोड़ी सी अपनी जुबान पर कंट्रोल करने की जरूरत रहेंगे, सावधानी बरतने की जरूरत रहेंगे, अन्यथा परिजनों के बीच बेवजह वाद विवाद हो सकता है, जिनसे मानसिक तनाव बढ़ सकते हैं। बेकार की बातों पर ध्यान देने के बजाय अच्छे लोगों से मित्रता कायम करने का प्रयास करें। आपको आकस्मिक कोई बड़ी सफलता मिलने की संभावना बन रही है। तो मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों की यात्राएं काफी अच्छी रहेंगे। व्यावसायिक यात्राएं भी आपको करनी पड़ेंगे, जिनसे व्यापार के क्षेत्र में उन्नति मिलेंगे, कारोबार के क्षेत्र में लाभ होगा, रुपए पैसे की किल्लत भी दूर होंगे। माता रानी आपके सभी प्रकार के मुसीबतों से आपको निकालने में आपकी मदद करेंगे। आप काफी ज्यादा स्वतंत्र रहेंगे। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो। माता रानी आपके सभी मनोकामनाओं को पूरी करें। जय मां बिंदुवासिनी माता रानी की।